हेलो बच्चों, welcome back to my channel. मेरा नाम Jagdeep है और ये जो वीडियो सीरीज़ चल रही है इसका नाम है ऑर्डिनल यूटिलिटी एनालिसिस। और इस वीडियो सीरीज़ में हम बात कर रहे हैं indifference curves के प्रॉपर्टीज़ के बारे में। आज के वीडियो में हम लास्ट प्रॉपर्टी यानी कि सिक्स्थ प्रॉपर्टी जो indifference curves की है उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। इससे पहले की जितनी भी प्रॉपर्टीज़ की वीडियोज़ मैंने बनाई हैं उसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो बच्चों चलते हैं लेक्चर में। तो हमारी सिक्स्थ indifference कर्व की प्रॉपर्टी क्या कहती है? वो ये कहती है कि indifference curves may और may not be parallel to each other. आज तक हमने जितने भी indifference curves के डायग्राम्स बनाए हैं जहाँ पे मल्टीपल indifference curves होते हैं, उनमें हमने indifference curves लगभग कुछ इस तरीके से बनाए हैं जो कि पैरेलल हैं एक दूसरे से, यानी कि आसपास में कहीं पे भी नज़दीक एक दूसरे के नहीं जा रहे हैं, है ना। बट देर आर पॉसिबिलिटीज़ कि indifference curves Parallel ना हो, जैसे कि आपको इस डायग्राम में यहाँ पे देखने को मिलेगा। ठीक, अब यहाँ पे मेरे पास तीन indifference curves हैं, एक indifference curve one, indifference curve two and indifference curve three. और अगर हम थोड़ा ध्यान से देखें तो हर एक इंडिफरेंस कर्व का जो स्लोप है वो थोड़ा सा अलग है। ठीक है, अब जिन भी बच्चों ने indifference curves के मेरे शुरुआती वीडियोस देखे हैं उन्हें आइडिया होगा कि indifference curves का जो स्लोप है वो किस चीज़ पर डिपेंड करता है। और जिन बच्चों ने मेरे वीडियोस नहीं देखे हैं, आप सीधा इसी वीडियो में आ गए हो, तो उनके बेनिफिट के लिए इंडिफरेंस कर्व का जो स्लोप है, indifference curve slope depends upon marginal rate of substitution. ठीक है, अब मार्जिनल रेट ऑफ सब्सटीट्यूशन क्या होता है कि भाई कमोडिटी एक्स गेन करने के लिए एक कंज्यूमर कितनी कमोडिटी वाई सैक्रिफाइस कर रहा है। टेक्निकली एमआरएस का जो फॉर्मूला है वो ये कहता है कि आप कितने यूनिट्स सैक्रिफाइस कर रहे हो एक कमोडिटी के दूसरी कमोडिटी के कुछ यूनिट्स गेन करने के लिए। And it is absolutely possible कि हर एक इंडिफरेंस कर्व में ये एमआरएस का जो फिगर है वो चेंज हो। अब एक बार हम डायग्राम में देख लेते हैं एंड फिगर आउट करने की कोशिश करते हैं कि हर एक इंडिफरेंस कर्व का एमआरएस जो है वो सेम है या अलग है। ठीक, तो बात करते हैं पहले इंडिफरेंस कर्व वन की। सो इंडिफरेंस कर्व में मान लो हमारे पास दो पॉइंट्स हैं, point A and point B. So combination A में कंज्यूमर इतनी चॉकलेट्स और इतनी पिज़्ज़ा स्लाइसेस ले रहा है और कॉम्बिनेशन बी में कंज्यूमर इतनी चॉकलेट्स और इतने पिज़्ज़ा स्लाइसेस ले रहा है, और वहीं पे कॉम्बिनेशन सी में वो इतनी चॉकलेट्स और लगभग इतनी सी पिज़्ज़ा स्लाइस ले रहा है। ठीक है, सो ये जो चॉकलेट का जो सैक्रिफाइस है यहाँ पर पहले बहुत ज़्यादा था और अब थोड़ा सा कम है, है ना। सो ए से बी के बीच में कंज्यूमर ने बहुत सारी सैक्रिफाइस कर दी, पर बी से सी के बीच में कंज्यूमर ज़्यादा सैक्रिफाइस करने के लिए रेडी नहीं है। अब देखते हैं IC2 पे। तो IC2 पे भी हम थ्री पॉइंट्स ले लेते हैं। ये है कॉम्बिनेशन D, ये है कॉम्बिनेशन E और ये है कॉम्बिनेशन F। तो कॉम्बिनेशन D में इतनी कंज्यूमर चॉकलेट्स और पिज़्ज़ाज कंज्यूम कर रहा है, कॉम्बिनेशन E में लगभग इतनी चॉकलेट्स और इतनी पिज़्ज़ा स्लाइसेस, और कॉम्बिनेशन F में इतनी चॉकलेट्स और इतनी पिज़्ज़ा स्लाइसेस। ठीक है, तो अब यहाँ पे भी हमने कॉम्बिनेशन D से E में ज़्यादा सेक्रीफाइस किया और E से F में कम सेक्रीफाइस किया है, है ना। सो D से E में सेक्रीफाइस ज़्यादा है और E से F में सेक्रीफाइस कम है। पर अगर थोड़ा सा हम गौर से देखें या ध्यान से देखें तो A से B तक का जो सेक्रीफाइस क्वांटिटी है वो D से E तक की सेक्रीफाइस क्वांटिटी से बहुत कम है, है ना। ये जो डिस्टेंस है यहाँ से लेके यहाँ तक ये काफ़ी ज़्यादा है relative to D to E, है कि नहीं। हमने क्या देखा कि भाई सैक्रिफाइस रेशो जो है IC1 में ज़्यादा था कंपेयर्ड टू IC2, इसीलिए slope of IC1 is not equal to slope of IC2 and इसीलिए IC2 और IC1 parallel नहीं है, है ना। दिखाई दे रहा है ना, डायग्राम में भी दिख रहा है, यहाँ से शुरू हो रहा है IC1 और IC2 and the distance between them ये बढ़ता चला जा रहा है। So IC1 and IC2 are not parallel. So हमें ये चीज़ और एक ध्यान में रखनी है कि IC अगर पैरेलल नहीं कर रहे हैं इसका मतलब ये नहीं है कि आगे जाके वो एक्स एक्सिस या वाई एक्सिस को टच कर जाएंगे या आपस में ही इंटरसेक्ट कर जाएंगे। अगर वो पैरेलल नहीं है तो भी किसी भी पॉइंट पे two indifference curves will never, bold में लिखा है क्योंकि ये कभी नहीं होगा, नेवर इंटरसेक्ट ईच अदर, क्योंकि ये हमारी एक प्रॉपर्टी है और ये इंडिफरेंस कर्व की एजम्पशंस को और डेफिनेशंस को वॉयलेट करती है। और इसके साथ साथ एक चीज़ और है जो बिल्कुल कभी नहीं होगी, indifference curves will again never, फिर से बोल्ड में क्योंकि ये कभी नहीं होगा, touch any of the axis. बच्चों अगर आपको बड़े वीडियोस से पढ़ने में दिक्कत होती है या इतना टाइम आपको नहीं मिल पाता है due to studies of course, तो आप मेरे INSTAGRAM चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। वहाँ पर छोटे-छोटे रील्स में छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट्स मैंने समझा रखे हैं, तो आपकी स्टडी पॉइंट ऑफ व्यू से वो आसानी से आप समझ सकते हैं कम टाइम में।
ठीक है, तो आप मेरा INSTAGRAM चैनल भी फॉलो कर लीजिए। जैसा कि मैं हर बार बताती हूँ, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लेना, क्योंकि जैसे ही ये वीडियो सीरीज़ ख़त्म होंगी मैं नोट्स और क्विजेज़ रिलीज़ करूँगी। ऑब्वियसली यूट्यूब पे नहीं करूँगी, मेरे Facebook पेज पे होंगे। जिन भी बच्चों ने अब तक मेरा Facebook पेज फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से फॉलो कर लेना, ताकि जब भी मैं इन, इस पूरे वीडियो सीरीज़ की नोट्स और क्विजेज़ रिलीज़ करूँ तो आप उन्हें डेफिनेटली मिस ना करो। ठीक है, तो बच्चों मिलते हैं अगले वीडियो में, हम बात करेंगे बजट लाइन की। Bye now, take care.